Hello everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग novel डिस्कस करने वाले हैं जो कि है Never Let Me Go by Kazuo Ishiguro. तो स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले ऑथर के बारे में जान लेते हैं कि जो Kazuo Ishiguro है वो कहाँ से बिलोंग करते हैं और किस टाइप के राइटर हैं। इशिगुरो एक Japanese born British novelist, screen writer, musician और शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं और ये बहुत ही क्रिटिकली एक्लेम्ड और प्रेज्ड कंटेम्प्रेरी फिक्शन राइटर भी हैं इंग्लिश के अंदर। 2017 में इनको नोबेल प्राइज इन literature मिला। इनके कुछ नोटेबल वर्क्स के नाम हैं An Artist of the Floating World, The Remains of the Day, When We Were Orphans, Never Let Me Go, Klara and the Sun. तो ऐसे ही बहुत सारे इनके इंटरेस्टिंग वर्क्स हैं। अब जान लेते हैं करेक्टर्स के बारे में। तो सबसे पहली है कैथी एच, जो कि हमारी स्टोरी की नरेटर हैं। फिर आती है रूथ, देन इज टॉमी जो कि इनके फ्रेंड्स हैं। फिर है गार्जियंस जो कि है Miss Geraldine, Lucy, Emily and madam, ये सारे टीचर्स हैं इनके स्कूल के। फिर है क्रिसी और रॉडनी जो कि इनके बाद में जाके दोस्त बनते हैं और इनके साथ इनका पूरा ऐसा एक सीन बताया गया कि कैसे वो घूमने जाते हैं। तो ये थे हमारे सारे करेक्टर्स। आई होप आपको समझ आए होंगे। अब सीधा स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। जो स्टोरी है उसे सेट किया गया है इंग्लैंड 1990s में, जहाँ पे कैथी एच जो कि हमारे नरेटर हैं, ये एक फॉर्मर स्टूडेंट है हेल्शियम की। तो जो ये हेल्शियम है ये एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहाँ पे सारे जेनेटिकली कहें या फिर scientifically formed clone human beings को रखा जाता है। तो यहाँ पे इनका केयर किया जाता है, इनको नर्चर किया जाता है ताकि ये बड़े होकर क्या करें, अपने ऑर्गन्स को डोनेट कर दें for the life of this quote and quote normal human beings. तो इनका पूरा लाइफ का एक टारगेट ही ये है कि हम इनको रेज करेंगे और बाद में जाके what will they do, they will donate their organs for this normal human beings. तो ये इनका पूरा लाइफ का एक गोल सेट कर दिया गया और यही इनको सिखाया जाता है इस इंस्टीट्यूट में। Then what happens, this Kathy H अभी ये केयरर है दूसरे डोनर्स की। तो पहले क्या होता है कि आप जो डोनेट करते रहते हैं तो आपका बॉडी बहुत वीक हो जाता है। तो कुछ लोग जिनका बॉडी अभी वीक नहीं हुआ है या फिर जिन्होंने भी डोनेट नहीं किया है वो एज अ केयरर यहाँ पे काम करते हैं। फिर उसके बाद में जब वो वीक हो जाते हैं थोड़े से, then their body is use for the donation. तो ये सारा प्रोसेस यहाँ पे चलता है। So Kathy is now taking care of her friend Ruth. लेकिन बाद में ये अपना जो पास्ट है उसको रिकॉल करती हैं कि कैसे वो खुश होते थे पूरे इंस्टीट्यूट में, कितना अच्छा लगता था उनको हेल्शियम में और कैसा उनका लाइफ था। कैथी बताती हैं कि जो हेल्शियम था वो एक आइडियलिक कम्युनिटी था। फिर वो अपने फ्रेंड्स को याद करती हैं, रूथ और टॉमी को।
कि जो टॉमी है वो बहुत ही एक स्ट्रेंज सा करेक्टर था, सारे लोग उसका मजाक उड़ाते थे, उसकी आर्ट भी बिल्कुल अच्छी नहीं थी। वो एक अच्छा एथलीट था, लेकिन फिर भी उसको इतना इम्पोर्टेंस नहीं मिलता था गेम्स के अंदर भी। और फिर कैथी बताती हैं कि आर्ट क्लासेस का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस था हेल्शियम के अंदर। क्या होता था कि जो बेस्ट आर्ट है ना, उनको चूज़ किया जाता था एक स्पेशल गैलरी के लिए, जो कि मैडम, जो कि हेड ऑफ स्कूल थी, वो ऐसा चुन के लेके जाती थी। तो मैडम आती थी, जिसका भी सबसे अच्छा आर्ट होता था उसको चुनती थी फॉर द स्पेशल गैलरी। तो बच्चों में ऐसा पूरा क्रेज़ था कि हमें क्या करना है, अपने आर्ट को चूज़ करवाना है मैडम की गैलरी के लिए। अब क्या रहता है वहाँ पे, ऐसे स्टूडेंट्स का अपना एक्सचेंज मार्केट सा लगता है छोटा सा। तो कैथी वहाँ से बाय करती है कैसेट टेप, जो कि एक विमेन के द्वारा लिखा गया और गाया गया होता है, जिसका नाम होता है ब्रिज वाटर, जिडी ब्रिज वाटर। तो अब क्या रहता है, इसमें एक गाना होता है, उस गाने का नाम होता है Never Let Me Go. तो इस कैसेट का नाम होता है सॉन्ग्स आफ्टर डार्क। तो अब कैथी को ये गाने बहुत पसंद आते हैं और वो पूरा ऐसा एंजॉय करती है इसको। एंड एक दिन तो क्या होता है कि Kathy as a imaginary child को होल्ड करते हुए डांस कर रही होती है। व्हेन द हेड टीचर, जो कि हम मैडम नाम से उनको इंट्रोड्यूस करते हैं यहाँ पे, तो जो मैडम है जब इसको देखती है तो वो रोने लग जाती है। तो कैथी अब यहाँ पे सोचती है कि शायद जो मैडम है वो चाइल्डलेस है, इसलिए उनको देख के ऐसा रोना आ गया। लेकिन बाद में जब वो थोड़े बड़े होते हैं तो उनको धीरे धीरे ये चीज़ें बताई जाती हैं कि आप सारे क्या हैं, क्लोन्स हैं, और आपकी ज़िंदगी का सिर्फ एक ही एम है कि आपको अपने ऑर्गन्स हैं जो दे देने हैं किसी और को, ताकि आप जो नॉन क्लोन्ड ह्यूमंस हैं उनके बेनिफिट के लिए ऐसा यूज़ किए जा सकें। तो टॉमी था जो उसकी बहुत ही ज़्यादा गंदी आर्ट स्किल्स थी, तो वो निराश हो जाता है कि यार मेरी तो आर्ट भी अच्छी नहीं है, कि मैं यहाँ पर कुछ भी अच्छा नहीं कर पा रहा हूँ, ना तो मुझे स्पोर्ट्स में ज़्यादा रिकॉग्निशन मिल रहा है, ना ही मेरे को आर्ट्स आता है जिसके लिए यहाँ पे लोग मरते हैं कि भाई हमारी आर्ट्स यहाँ पे सेलेक्ट हो जाए स्पेशल गैलरी के लिए, तो मुझे कुछ नहीं आता है। तो ये पूरा निराश होकर बैठ जाता है। Later when he went to Miss Lucy, तो ये मिस ल्यूसी के पास जाता है तो उनको बताती है कि देखो इतना ज़्यादा कुछ मायने नहीं रखती, अगर तुम्हारी आर्ट्स अच्छी नहीं है तो कोई बात नहीं, इतना कुछ ज़्यादा बड़ा है नहीं ये बात। लेकिन टॉमी को पता था कि हाँ कुछ तो मायने रखता है, बट स्टिल ही वॉज थोड़ा सा हैप्पी आफ्टर दैट कि चलो अब तो मैडम ने बोल दिया, नाउ इट्स फाइन। जो स्टूडेंट्स थे वहाँ पे उनको पहले से ही पता था कि उनका फेट कैसा नहीं था कि उनसे छुपाई गई थी ये बात, लेकिन फिर भी जो चीज़ें थी वो बहुत ही डिस्टर्बिंग सी चलती हैं। लेटर जो मिस ल्यूसी हैं वो स्कूल को छोड़ भी देती हैं क्योंकि उनको ये आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आता कि कैसे जो ये क्लॉन्ड ह्यूमंस हैं उनको यूज़ किया जा रहा है फॉर अदर्स बेनिफिट। अब क्या होता है कि जब इनका सिक्सटीन ईयर्स पूरा हो जाता है हेल्शियम में, उसके बाद ये सारे जो अलग अलग सेंटर्स हैं वहाँ पे भेजे जाते हैं। तो जब हेल्शियम के बच्चे जाते हैं उस सेंटर पे तो लोग उनको ऐसा देखते हैं कि भैया तो कितने स्पेशली केयर्ड क्लोन्स हैं। सब लोग हैं जो ऐसा देखते हैं इनको कि भाई ये इनको ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलता है और गवर्नमेंट भी इनके लिए बहुत सारी चीज़ें करती हैं। तो जो कैथी, रूथ और टॉमी हैं वो सारे एक सेंटर में होते हैं और उनके फ्रेंड्स बन जाते हैं दो नए, क्रिसी और Rodney. Chrissy and Rodney couples हैं। तो ये सारे रोड ट्रिप पे जाते हैं टू नॉरफॉल्क। तो रोडनी है तो वो बोलती है कि मैंने ना जो रूथ है उसका पॉसिबल क्लोन देखा कि जो पेरेंट क्लोन है जहाँ से ओरिजिनल उनका डीएनए लेके क्लोनिंग किया गया है, उनका पेरेंट मैंने देखा है रूथ का। अब रूथ गुस्सा हो जाती है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, कैसे देख लिया तुमने। बोलती कि नहीं नहीं चलो देखते हैं। तो ये देखने जाते हैं तो दे टोल्ड कि ऐसा ना एक जो कांच का बिल्डिंग है ना वहाँ पे ऑफिस में काम करती है इसकी जो भी पेरेंट क्लोन है, जो एक पॉसिबल क्लोन पेरेंट है। लेकिन लेटर दे फाउंड आउट कि नहीं नहीं उनका थोड़ा सा ही शक्ल इससे मैच करता था। फिर रूथ भी गुस्से में बोलती है कि देखो जब हमें ऑलरेडी पता है कि जो हमारे क्लोन ओरिजिनल्स हैं वो लोएस्ट रंग्स ऑफ सोसाइटी से आते हैं, जो प्रोस्टिट्यूट्स हैं, बेगर्स हैं, उनसे हमारा डीएनए लिया गया है, ये जो हायर क्लास है उससे हमारा कोई भी लेन देन नहीं है। तो ये जो रियलिटी है वो यहाँ पे प्रेजेंट करती है कि तुम्हें पता होते हुए भी तुम कैसी कैसी बातें कर रहे हो। फिर बाद में हमें बताया जाता है कि जो कैथी के पास वो टेप था ना जिसका नाम था सॉन्ग्स आफ्टर डार्क, वो उससे गुम हो गया था वहीं पे हेल्शियम में। तो कैथी और टॉमी एक सेकेंड हैंड स्टोर में जाते हैं जहाँ पे टॉमी उसे एक कॉपी बाय करके देता है उसी कैसेट की। तो ये सारी चीज़ें चल रही होती हैं, तभी कैथी को याद आता है कि ना जो सारे बच्चे हैं इसके हेल्शियम के, उनका ना एक जनरल आइडिया था कि जो नॉरफोल्क है ना वो लोस्ट कॉर्नर है इंग्लैंड का, मतलब यहाँ पे कोई भी चीज़ जो तुम्हारी कहीं भी गुम हुई हो यहाँ पे आके मिलती है। तो नॉरफोल्क भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा प्लेस है और ये बाद में भी आएगा आपका, कई बार इसका रेफरेंस आपको मिलेगा, तो इसको थोड़ा ध्यान रखना। तो फिर कैथी को, क्योंकि उसका कैसेट भी कहाँ हेल्शियम में गुम हुआ था और यहाँ पे आके उसे मिला है। फिर उसके बाद क्या रहता है, ये एक और चीज़ डिस्कस करते हैं कि जो हेल्शियम के स्टूडेंट्स हैं ना उनका एक और मानना था कि उनको ना डेफरल मिल जाता है of their caring and this donating duty अगर वो ये प्रूव कर दे कि वो एक बिल्कुल प्रॉपर से लव रिलेशनशिप में है। और ऐसा वो तभी कर सकते हैं कि वो मैडम को ऐसा दिखा दे कि उनका आर्ट है जो वो मैच करता है, मतलब कि वो ऐसा कनेक्ट कर दे कि हमारी सोल्स मैच कर रही हैं इसलिए हमारा आर्ट्स भी मैच करता है। क्योंकि आर्ट क्या होता है, एक प्योर फॉर्म ऑफ आपका जो सोल है, आपके इनर थॉट्स हैं, वो प्रेजेंट किए जाते हैं आर्ट के अंदर। तो इसलिए अब इनका एक ऐसा अफवाह थी कि भाई ऐसा अगर हमने प्रूव कर दिया ना कि हमारा लव रिलेशनशिप है तो फिर तो हमें डेफरल मिल सकता है, फिर हमें ये डोनेटिंग वगैरह वाला काम नहीं करना पड़ेगा। हम बहुत सालों से वो सुन रहे थे तो उनको नहीं पता ये सच है या झूठ है, वो तो उसको सच ही मान रहे हैं। तो टॉमी है जो वो ट्राई करता है कि भाई मैं अब आर्ट बनाऊंगा, मुझे डेफरल चाहिए।
तो फिर क्या होता है, वो कॉटेज में चले जाते हैं जहाँ पे उनको काम करना था स्केयरर्स। लेकिन एक साल के बाद क्या होता है, जो रूथ है वो अपना एक डोनेशन कर चुकी होती है ऑलरेडी और बाद में बहुत वीक हो जाती है। तो कैथी को एक उसकी दोस्त मिलती है जो कि उसे बोलती है कि यार तुम क्या करो, रूथ की केयरर बन जाओ। अब ऐसे अच्छा नहीं लगता कैथी को भी कि यार मतलब ये मेरी दोस्त है, वो इतनी वीक हो गई है, तो थोड़ा सा इमोशनली अटैचमेंट तो होता है। तो लेकिन फिर भी वो जैसे तैसे मान जाती है and she care for Ruth. लेकिन बाद में जो रूथ है वो अपना एक विश प्रेजेंट करती है कि भाई मुझे क्या करना है, मुझे एक अबेंडेंट बोट है इंग्लिश फील्ड में, वो देखना है। Then they went to see that with Tom and Cathy. तो ये सारे चले जाते हैं, रूथ, कैथी एंड टॉम। और फिर जो रूथ है वो उनको फिर बताती है कि तुम दोनों क्या करो, अप्लाई कर दो डेफरल के लिए। और वो सॉरी भी बोलती है कैथी को कि यार सॉरी, ऐसा मैंने तुम दोनों को दूर रखा एक दूसरे से, क्योंकि रूथ और टॉम है जो वो रिलेशनशिप में थे हेल्शम के अंदर। लेकिन जो रूथ है वो भी जानती थी कि Cathy actually loves Tommy, and जिसकी वजह से अब वो सॉरी भी बोलती है कि मैंने तुम दोनों को दूर रखा एंड मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, आप तुम दोनों ऐसा डेफरल के लिए बोल दो, अप्लाई कर दो। और फिर उनका एड्रेस भी दे देती है मैडम का जो कि हेड थी स्कूल की, कि उनके पास जाके तुम ऐसा बोल दो, then you people can get the deferral from this carer and donor का जॉब। फिर रूथ का डेथ हो जाता है और ये दोनों कैथी एंड टॉमी जाते हैं मैडम के घर पे जो कि सी साइड टाउन में होता है। तो जब वो बात करते हैं मैडम से तो उनको पता चलता है कि ये जो डेफरल की बात थी वो एक र्यूमर था, वो एक झूठ है। एंड जो हेल्शम है वो एक अटेम्प्ट था ताकि वो रिफॉर्म कर सके इंग्लैंड के ट्रीटमेंट ऑफ क्लोन्स को, लेकिन अब उसको बंद कर दिया गया है क्योंकि कोई फंडिंग नहीं आया एंड अब हेल्शम नहीं है। तो टॉमी को बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होता है इस चीज़ को सुन के। एंड लेटर हमें पता चलता है कि जब टॉमी अपना फोर्थ डोनेशन कर देता है तो ही डाइड। एंड कैथी अपने फ्रेंड्स को बहुत ज़्यादा मिस करती है और वो बाद में नॉरफॉक भी जाती है क्योंकि उसको लगता है कि हेल्शम का एटलीस्ट ये वाला चीज़ तो सच ही होगा कि सारी खोई हुई चीज़ें उनको नॉरफॉल्क में मिलती हैं, तो शायद उसको उसके दोस्त नॉरफॉल्क में मिल जाए। तो एक बहुत ही सैड से नोट पे ये जो स्टोरी है वो ख़त्म होती है। आई होप आपको समझ आई होगी। अब हम डिस्कस करते हैं इसके themes को जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए भी और एक deeper understanding of this novel के लिए भी। तो हमारा जो फर्स्ट थीम है वो है मैच्योरेशन एंड ग्रोइंग अप, कि कैसे जो वो अपना इमोशनल सेल्फ, अपनी मैच्योरिटी, ग्रोथ कैसे दिखाई गई है throughout the novel. Then the second is individual goals versus social expectations, कि आपके खुद के गोल्स एंड ड्रीम्स क्या हैं and what society expects from you. Then is losing and finding, कि क्या खो देना, व्हाट वी फाइंड। तो वो पूरा नॉरफॉक वाले जो सीन है उसमें बताया गया है कि how she lost her cassette, फिर वो बताया गया कि यहाँ पे सारी खोई हुई चीज़ें मिलती हैं। Then later also she came there ताकि वो अपने दोस्तों को ढूंढ सके। तो वो सारा एक इमोशनल सा सीन है। Then the fourth is life death and humanity कि कैसे एक जो इंडिविजुअल है उसका राइट टू लाइफ ऐसा पूरा हटा दिया गया है for the survival and benefit of the other humanity का पूरा रोल दिखाया गया है। Then is loving caring and donation तो ये तो एक मेजर थीम रहा है पूरी स्टोरी का। तो we are done with the story I hope आपको समझ आई होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और you can connect with us on email Telegram और इंस्टाग्राम कहीं भी। Then is don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your friends. I'll meet you in the next video. Till then, take care, stay happy, stay healthy.